अगर आपके पास में इतना समय नहीं है कि आप कोई भी पैक लगा के घंटों बैठें या फिर ऐसे ही कोई रेमेडी ट्राई करें जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने के साथ साथ समय भी कम लेता है। तो आइए देख लेते हैं कि हमें इस रेमेडी को कैसे बना के तैयार करना है। उससे पहले अगर आपने अभी तक pink she चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि ऐसे हेल्पफुल वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक खाली पैन में लिया है पानी, लगभग आधा लीटर पानी ले लीजिए आप, और इसको मीडियम फ्लेम पे हम गर्म करने के लिए रख देंगे। इसके बाद में जो अगली चीज़ हमको लेनी होगी वो है गुड़हल के पत्ते, यानी कि हिबिस्कस लीफ। अगर आपके पास में गुड़हल के फूल हों तो आप फूलों को भी ले सकते हैं, अगर पत्ते हों तो पत्ते भी ले सकते हैं, क्योंकि फूल हर मौसम में नहीं आते हैं तो आप पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पाँच से छः पत्ते ले लिए हैं और इसको डाल दिया इस पानी के अंदर, जो कि हल्का गर्म हो चुका है। इसके बाद में जो अगली चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करूँगी वो है नीम की पत्तियाँ। हमको यहाँ पे ले लेनी होंगी कम से कम बीस से पच्चीस नीम की पत्तियाँ। अगर आपके पास में फ्रेश नीम की पत्तियाँ नहीं हैं तो आप सूखी पत्तियाँ भी ले सकते हैं। अगर सूखी पत्तियाँ भी नहीं हैं तो आप इसकी जगह पे नीम का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि नीम हमारे स्कैल्प से बुरे बैक्टीरिया को ख़त्म करता है और जब बुरे बैक्टीरिया ख़त्म हो जाते हैं तो हमारी बालों की ग्रोथ ऑटोमेटिक तेज़ हो जाती है। तो इसलिए हम यहाँ पे नीम की पत्तियों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद में नीम की पत्तियों को हम अच्छे से इस पानी में डाल के बॉईल कर लेंगे। इसके बाद में जो अब हम अगली चीज़ लेने वाले हैं वो है alovera लीफ को। मैं यहाँ पे एक छोटे साइज़ की alovera लीफ का इस्तेमाल कर रही हूँ और इस लीफ को हम छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लेंगे। अगर आपके यहाँ पे alovera का प्लांट नहीं है, आपके पास में लीफ नहीं है, तो आप मार्केट वाला जेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसकी जगह पे दो चम्मच alovera जेल ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने alovera लीफ को इस तरह के छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लिया है। अब इसको भी हम इस पानी में डाल के अच्छे से बॉईल करेंगे। अब इन तीनों चीज़ों को हमको लगभग पाँच से सात मिनट के लिए पकाना होगा, जिससे कि इनकी सारी जो क्वालिटीज़ हैं इस पानी के अंदर आ जाएंगी और ये जो पानी हमारा बनके तैयार होगा ना, वो एक मैजिक की तरह काम करेगा हमारे बालों के लिए, क्योंकि इसमें है alovera जेल, नीम और हिबिस्कस की बहुत सारी क्वालिटीज़। तो इसको हमने पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। अब इसके बाद में हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको छान के इसका पानी अलग करके रख लेंगे। चाहे तो आप स्ट्रेनर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसका पानी अलग करने के लिए, जैसे कि मैं कर रही हूँ, या फिर इस वाटर को बिना स्ट्रेनर की मदद से भी आप अलग कर सकते हैं।
तो इस तरह से ये हमारा मैजिकल पानी बनके तैयार हो गया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे शैम्पू को। तो आप जो भी शैम्पू अपने बालों के लिए इस्तेमाल करते हो उसको ले सकते हैं। मैं यहाँ पे हेड एंड शोल्डर शैम्पू का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसको इस पानी के अंदर मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आपके बालों के लिए जितने शैम्पू की ज़रूरत हो उतना शैम्पू लीजिए और इस पानी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरह से ये हमारा मैजिकल रिंज वाटर या फिर शैम्पू बन के तैयार हो चुका है। अब इस शैम्पू से आप अपने बालों को धोइए, आपको इसके मैजिकल रिजल्ट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपके बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे, जो कि आपको इसका विजिबल रिजल्ट दिखेगा वो। इसके अलावा आपके बालों की ग्रोथ इस शैम्पू से धोने से तेज होने लगेगी। जब भी आप अपने बालों को धोएं तो इसी शैम्पू का इस्तेमाल करेंगे तो बालों की ग्रोथ बहुत तेज हो जाएगी, बाल आपके टूटना झड़ना बंद होंगे। इसके अलावा आपके बाल बहुत ही ज़्यादा silky और shiny भी बनेंगे। उम्मीद करती हूँ video आपको पसंद आया होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपसे मिलूंगी ऐसे ही किसी अगली video में, तब तक के लिए नमस्ते।